गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ रहे हैं इंडस्ट्रियल सोशलॉजी एमए फाइनल का पेपर जो एमडीएस यूनिवर्सिटी के सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उसमें हम पढ़ रहे हैं भारत में श्रम पूर्ति एवं भर्ती। उसमें पहले वाले जो वीडियो में हमने पढ़ा था कि भारत में किस तरह से श्रमिकों की को नियुक्त किया जाता है, क्योंकि अनुसं उद्योग की सफलता या असफलता बहुत कुछ श्रम पर निर्भर करती है और जो श्रम का, का जो कार्य है वो श्रमिकों के द्वारा किया जाता है। उसमें हमने फ़र्स्ट पॉइंट पढ़ा था मध्यस्थियों मध्यस्थियों द्वारा भर्ती। आज हम पढ़ रहे हैं ठेके द्वारा ठेकेदारों द्वारा भर्ती। भारतवर्ष में बहुत बड़ी संख्या में जो औद्योगिक श्रमिकों की भर्ती के लिए ठेके की प्रथा का प्रचलन है। उद्योगों में मालिक किसी निश्चित कार्य को संपन्न करने का ठेका दे देते हैं। ठेकेदार ठेकेदारा, ठेकेदार द्वारा उस कार्य को पूरा करने के लिए स्वयं ही श्रमिक को भर्ती करता है, उनका वेतन निर्धारित करता है और अपनी शर्तों के अनुसार उनसे कार्य करवाता है। अगर हम देखें तो भारतवर्ष में जो सार्वजनिक निर्माण विभाग है, जिसे हम कहते हैं पीडब्ल्यूडी, रेल विभाग, इंजीनियरिंग विभाग तथा अनेक उद्योग ऐसे हैं जहाँ ठेकेदार, ठेकेदारी प्रथा का प्रचलन है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं कि ठेके के द्वारा जो भर्ती होती है उसका क्या लाभ होते हैं। फर्स्ट है कार्य सस्ता होना, क्योंकि कार्य इसलिए सस्ता होता है कि ठेकेदारी प्रथा से कार्य करवाने के लिए पहले टेंडर मांगे जाते हैं और टेंडर जब स्वीकार करवाने हेतु ठेकेदार को कम से कम राशि में कार्य संपन्न करने हेतु टेंडर भेजते हैं और उद्योग भी यही देखता है कि उसी टेंडर को स्वीकृति देता है जिसमें सबसे कम मूल्य का कार्य करने का वादा किया हो। इसलिए इस प्रथा को उद्योगपति का कार्य सस्ता होता है। इस प्रथा से उद्योगपति का कार्य सस्ता होता है, क्योंकि जो ठेकेदार होता है वह कम से कम रेट टेंडर में डालता है और जो कम से कम रेट टेंडर में डालेगा उसे ही, उसका ही टेंडर खुलता है, उसे ही कार्य का ठेका मिलता है। इस कारण कार्य सस्ता होता है। नेक्स्ट है कार्य शीघ्र होना। यदि किसी भी कार्य को शीघ्र पूरा कराना हो तो यह प्रथा अपनाई जाती है, यानी ठेकेदार को काम सौंप दिया जाता है और ये उसका दायित्व बन जाता है कि वो किस तरह से निर्धारित अवधि में पूरा कर दे। अगर ठेकेदार निर्धारित अवधि में पूरा नहीं कर पाता तो उससे अर्ध हर्जाना भी वसूल किया जाता है। नेक्स्ट है सरकारी नियमों का पालन एवं श्रमिकों की निगरानी से मुक्ति। यानी जब ठेकेदार इस द्वारा जब कार्य किया जाता है तो श्रमिक के जो ठेकेदार के नौकर होते हैं वे सरकारी नियमों का पालन, जैसे श्रम कल्याण नियम, श्रमिक सुरक्षा नियम आदि का ठीक ठीक पालन करना ठेकेदार का दायित्व होता है। इसके अतिरिक्त श्रमिकों की देखरेख एवं निगरानी की ज़िम्मेदारी भी ठेकेदार की होती है। इस प्रथा को अपनाने से उद्योगपति सरकारी नियम एवं श्रमिक निगरानी दोनों ही चिंताओं से मुक्त हो जाता है, क्योंकि जो भी नियमों का पालन करना हो या श्रमिकों की निगरानी करनी हो, वह सब कार्य ठेकेदार के नौकर, नौकरों के द्वारा किया जाता है। इसलिए सरकारी नियमों का पालन और श्रमिकों की निगरानी से उन्हें मुक्ति मिलती है। नेक्स्ट हम देखते हैं हानि। हानि में हम देखते हैं या दोष में हम देखते हैं फ़र्स्ट पॉइंट अनियमित एवं कम मजदूरी। ठेकेदार यह देखा गया है कि प्रायः उन्हीं श्रमिकों को भर्ती करता है जो कम से कम मजदूरी लेना स्वीकार करें। तो मजदूरी से संबंध में हमेशा यह प्रतिस्पर्धा प्रतिस्पर्धा करता है कि किस तरह से श्रमिक आपसी प्रतिस्पर्धा करके कार्य को लेने में सफल हों और वो सफल हों और उनका शोषण किया जाए। ये ठेकेदार श्रमिकों को सुचारू रूप से उनका पारिश्रमिक देने में भी अनियमितताएँ करते हैं और यह भी देखा गया है कि उनका वेतन रोके रखा जाता है, जिससे वे बाध्य होकर अपना काम छोड़कर भी दूसरी अन्य जगह काम करने नहीं जा पाते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं कि श्रमिक अनिवार्य सुविधाओं और सुरक्षा साधनों से वंचित होता है। यानी श्रमिकों को शोषण से बचाने हेतु अनेक प्रकार की सुविधाएँ एवं सुरक्षा साधन प्रदान करने के लिए सरकार के द्वारा तो अनेक नियम बनाए गए हैं, लेकिन सरकार के पास इतने पर्याप्त संख्या में अधिकारी नहीं हैं कि वो निगरानी कर सकें और निगरानी करना कठिन होता है कि यथासंभव नियमों के अनुसार सुरक्षा और सुविधा प्राप्त की जा रही है या नहीं। और इस अभाव का जो लाभ है वो पूरा ठेकेदार उठाने में नहीं चूकते और उन्हें और उनकी प्रवृत्ति जो है वो यही रहती है कि न्यूनतम सुविधाएँ सुरक्षा प्रदान की जाएँ। नेक्स्ट है कार्य के घंटे एवं छुट्टी संबंधी नियमों का उल्लंघन। इसमें भी ठेकेदार अपने श्रमिकों से निर्धारित कार्य के घंटों में से अधिक कार्य करवाता है और इसके अतिरिक्त उनकी सामूहिक छुट्टी या साप्ताहिक छुट्टी जहाँ तक संभव होता है उन्हें उससे भी वंचित रखा जाता है। इस प्रकार हम ये देख सकते हैं कि ठेकेदारी के द्वारा श्रमिक भर्ती श्रमिकों के लिए अधिक अहितकारी है। Thanks. Have a nice day.